Hello students, welcome to my channel learn with Lalita. तो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे rounding off decimal numbers nearest hundred. Okay students, nearest hundred. Okay, तो स्टार्ट करेंगे स्टूडेंट्स। क्वेश्चन है यहाँ पर round off to the correct two places of decimal. Means हमें राउंड ऑफ करना है इन नंबर्स को कहाँ पर, correct two places of decimal, means decimal के सेकेंड प्लेस पर हमें इसे राउंड ऑफ करना है। ओके, या round off to the nearest hundred. Okay, हमें इसे कहाँ पर राउंड ऑफ करना है, नियरेस्ट Hundredth के प्लेस पर, एंड इसका round to the nearest hundredth number निकाल कर लिखना है। ओके, तो नंबर है यहाँ पर 5.413। ओके, इस नंबर को स्टूडेंट्स हम राउंड ऑफ करेंगे कहाँ पर, नियरेस्ट Hundredth के प्लेस पर। ओके, इन सभी नंबर को। ओके, तो सबसे पहले जब हम राउंड ऑफ करते हैं किसी नंबर को क्या करते हैं, तो सबसे पहले हम देखते हैं राउंडिंग प्लेस। अब राउंडिंग प्लेस है यहाँ पे हमारा कौन सा है, Hundredth. ओके, एंड Hundredth हमारा कौन सा प्लेस है, ये देखिए डेसिमल है, डेसिमल के बाद में जो फर्स्ट प्लेस होता है, first place of decimal, second place of decimal, third place of decimal. Okay, and decimal के बाद में जो फर्स्ट प्लेस होता है उसका नाम क्या होता है, टेंथ। क्या नाम है इसका, tenth. Okay, and second place का क्या नाम होता है, Hundredth. क्या होता है, hundredth and thousandth. Okay, and यहाँ पे हमें क्या करना है, क्वेश्चन में क्या बोला है, round to the nearest hundredth. Okay, देखिए टेंथ Hundredth, तो ये हो गया हमारा राउंडिंग प्लेस। ओके, Hundredth कौन सा प्लेस है ये, Hundredth का प्लेस है। ओके, एंड इसे आप ये भी बोल सकते हैं second place of decimal. Okay students, अब देखिए स्टूडेंट्स, राउंडिंग प्लेस हमें मालूम है, तो अब क्या करते हैं हम, सेकंड स्टेप क्या करते हैं, जब किसी नंबर को राउंड ऑफ करते हैं तो सबसे पहले राउंडिंग प्लेस देखते हैं, क्वेश्चन में पता चल जाता है हमें राउंडिंग प्लेस। अब उसके बाद में क्या करते हैं, हम चेक करते हैं राउंडिंग प्लेस के जस्ट राइट में जो नंबर होता है, मीन्स जस्ट राइट में जो नंबर होता है स्टूडेंट्स उस नंबर को चेक करते हैं। अगर वो नंबर स्टूडेंट्स हमारा 5 से छोटा होता है, मीन्स 0 1 2 3 4 में से होता है, तो हमारे राउंडिंग प्लेस में कोई चेंज नहीं होता है। ओके, यहाँ पे देखिए 3 है और राउंडिंग प्लेस हमारा क्या है, Hundredth, तो मीन्स Hundredth के प्लेस पर कोई चेंज नहीं होगा, यहाँ 1 का 1 रहेगा। ओके, एंड ये राइट साइड वाला नंबर क्या हो जाएगा, 0। ओके, लेफ्ट साइड के नंबर क्या रहेंगे, सेम 4 पॉइंट फाइव। तो इसका round to the nearest hundred number कितना आया है? Five point four one zero. Okay, तो ये आपका इसका round to the nearest hundred number आया है। और आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं स्टूडेंट five point four one. Okay, ये भी आंसर आपका राइट है। क्यों? क्योंकि देखिए हमें निकालना है इसका नियरेस्ट Hundredth नंबर। देखिए टेंथ Hundredth, आप इसको इस Hundredth के प्लेस तक लिखेंगे तो भी आपका आंसर राइट होगा, और आप इसको इतना पूरा लिखेंगे तो भी आपका आंसर राइट होगा। मीन्स आपको जितना बोला है क्वेश्चन में उतना आपको आंसर लिखना है। आपको नियरेस्ट Hundredth नंबर बोला है इसका निकालने के लिए, तो आप इसको round to the nearest hundredth number तक लिखेंगे। ओके, देखिए tenth hundredth. Okay students, next देखेंगे 99.999। ओके, राउंडिंग प्लेस क्या है? Hundredth. देखिए टेंथ Hundredth, ये हो गया हमारा राउंडिंग प्लेस। ओके, चेक किसको करेंगे? राउंडिंग प्लेस के राइट साइड में जो नंबर है। ओके, मीन्स राइट साइड में जो प्लेस है उस प्लेस के नंबर को चेक करेंगे। यहाँ पे देखिए नाइन है, ये हो गया हमारा राउंडिंग प्लेस Hundredth. ओके, अब ये देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पे नाइन है। ये नंबर अगर स्टूडेंट्स फाइव या फाइव से बड़ा होता है, मीन्स five six seven eight nine में से होता है, तो हमारे राउंडिंग प्लेस में क्या होता है? वन नंबर ऐड हो जाता है। तो देखिए यहाँ पे नाइन है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? प्लस वन। ओके, तो क्या हो जाएगा? नाइन और वन टेन, टेन का ज़ीरो कैरी वन, नाइन और वन टेन का ज़ीरो कैरी वन, फिर पॉइंट का पॉइंट आ जाएगा। नाइन और वन टेन का ज़ीरो कैरी वन, नाइन और वन टेन। ओके, एंड ये राइट साइड वाला नंबर क्या होगा? ज़ीरो। ओके स्टूडेंट्स, तो इसका round to the nearest hundred number कितना आया है? Hundred point zero zero zero. Okay, ये आ गया। आप इसको इतना भी लिख सकते हैं हंड्रेड पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो। ओके, तो ये भी आपका आंसर राइट है, मीन्स आपको नियरेस्ट Hundredth तक लिखना है। ओके, नेक्स्ट देखेंगे seventeen point zero nine five, rounding place hundredth. Okay, check इसको करेंगे राइट साइड वाले नंबर को, जस्ट राइट में जो नंबर है ये नंबर हमारा क्या है? फाइव। ओके, मैंने आपको क्या बताया था, अगर ये नंबर हमारा फाइव या फाइव से बड़ा होगा, मीन्स five six seven eight nine में से होगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? वन ऐड हो जाएगा। ओके, अब देखिए यहाँ पे फाइव है तो यहाँ पे वन ऐड होगा तो कितना हो जाएगा? नाइन और वन, टेन का zero carry one. Okay, and zero और वन कितना हो जाएगा? वन आ जाएगा। ओके, यहाँ सेवन का सेवन वन, एंड ये राइट साइड वाला नंबर क्या हो जाएगा? ज़ीरो। तो इसका round to the nearest hundred number कितना है? Seventeen point one zero zero. आप इसको इतना भी लिखेंगे चलेगा, seventeen point one zero. Hundred के प्लेस तक लिखना है स्टूडेंट्स। नेक्स्ट है Three hundred twenty one point five six two. Rounding place क्या है? Hundredth. Okay, tenth hundredth rounding place हो गया हमारा। चेक किसको करेंगे? राइट साइड वाले नंबर को। जस्ट राइट में जो नंबर है, यहाँ पे देखिए स्टूडेंट्स टू है। मैंने आपको क्या बताया था, अगर ये नंबर फाइव से छोटा होगा तो हमारे इस वाले प्लेस में मीन्स राउंडिंग प्लेस में कोई चेंज नहीं होगा। तो हमारा यहाँ पे टू है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? सिक्स का सिक्स। राइट साइड वाला नंबर क्या हो जाएगा? ज़ीरो। लेफ्ट वाले नंबर क्या होंगे? सेम के same, five point one two three. तो इसका round to the nearest hundred number कितना आया है? Three hundred twenty one point five six zero. Okay, और इतना भी लिख सकते हैं three hundred twenty one point five six. Okay, दोनों ही आंसर राइट है। ओके स्टूडेंट्स, तो इस तरीके से स्टूडेंट्स हम नंबर्स को राउंड ऑफ करते हैं नियरेस्ट हंड्रेड के प्लेस पर। Okay students.